Maharashtra राज्य की शान एसटी महामंडल की लालपरी बसेस, किंतु लॉकडाउन के चलते लंबे समय से लालपरी बसों के पहिए थमे हुए थे और कुछ ही दिन पहले ये लालपरी बसें अपनी सेवाएं देते हुए फिर से शहर के कंटेनमेंट जोन छोड़कर अन्य ठिकानों पर दौड़ती हुई नजर आ रही है। किंतु नागरिकों में कोरोना वायरस के संक्रमण का भय इतना बढ़ चुका है कि इन लालपरी बसों में यात्रियों की कमी नजर आ रही है। बड़े मुश्किल से ही अनेक बसों में यात्रियों की संख्या गिनती की ही दिख रही है, जबकि सामान्य समय में लालपरी बसों में यात्रियों की संख्या क्षमता से अधिक होती थी। ऐसी परिस्थिति में महामंडल द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है। महामंडल द्वारा अब राज्य के प्रत्येक ठिकानों पर इन लालपरी बसों से माल ढुलाई भी की जाएंगी, जिसके लिए सभी स्थानों पर इसकी पूर्ण तैयारी कर ली गई है। विशेष बात यह भी है कि इन लालपरी बसों की ढुलाई के लिए संपूर्ण कर्मचारी वर्ग अलग से नियोजित किया गया है और ये कर्मचारी वर्ग 24 घंटे अपनी सेवाएं देगा। और नागरिकों से आह्वान किया जाता है कि लालपरी बसों से माल की बुकिंग के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और इसमें Amravati के सभी नंबर भी अंकित किए गए हैं। लालपरी बसों की सेवा के लिए किसान, व्यापारी, छोटे बड़े उद्योग जगत, इन सभी को इसका लाभ मिल सकता है। नागरिकों की सुविधा हेतु एसटी महामंडल द्वारा ये माल ढुलाई का फैसला लिया गया है। अब देखना यह है कि एसटी महामंडल द्वारा जो माल ढुलाई का फैसला लिया गया है उससे इन लालपरी बसों को कितनी राहत मिलती है। Vidarbha news bureau, Amravati.